नमस्कार व्यूवर्स मैं हूँ अमीश देव गंड और आप देख रहे हैं देश का सबसे लोग प्रियकालिकरम जैसे क्रिकेट में कई बार आफ्री ओवर की अंतिम गें तक रोमांच देखने को मिलता है यानि क्लाइमेस तक खेल देखने को मिलता है ठीक उसी तरह दोहजार 24 का सेमी फाइनल कहे जा रहे है पांच राज्यों के एसेंबली इलेक्शन के नतीजों का रोमांच भी अब बड़ा बढ़ता जा रहा है खुद कांगरेस पार्टी के साथ साथ कई एक्सपर्ट दावा कर रहे थे कि मद्द परदेश में कमल को मात और कमलात को जनता का साथ मिल लाता है लेकिन एक्जिट पोल के बाद अब ये तस्वीर बड़ी धुंदली परती नजर आ रही है कोकि कई सर्वे में गाजे बाजे के साथ बीजेपी की 18 साल बाद पिर सत्ता में हासिल करती हुई दिखाई दे रही है तो उधर राजस्तान में भी बीजेपी कॉंग 12 में कॉंग्रेस बी एरेस के साथ में सत्ता चीनती दिख रही है लेकिन एक्जिट पोल के बाद एक और बड़ी घटा हुई है करीब 21 घंटे के दोरे पर दुबई पहुंचे पधान मंतरी मोदी का भारते समुदाय के लोगों ने नाकेवल जोरदा स्वागत किया बलकि अ आज जनता जरार्दन के बीच होगी देश की सबसे बड़ी वहत 3 दिसंबर में किसकी खुलेगी पोल और कौन बजाएगा भॉल आज की चर्चा इसी पर मध्य प्रदेश में कमल या कमलनात राजिस्थान में राज बदलेगा या रिवाज 36 गढ़ का गढ़ किसके नाम एक्जेक्ट रिजल्ट से पहले एक्जिट पोल का परिणाम आ गया है और रुज़ान बता रहे हैं कि इस चुनावी खेल का रोमांच आखरी ओवर तक कायम रहेगा क्योंकि एक बड़े उलट फेर के साथ ज्यादतर सर्वे मध्यपरदेश में शिवराज के कायम रहने का अनुमान जता रहे न्यूज 18 के टारगेट पोल के मुताबिक राजिस्थान में भी कमल खिलता दिख रहा है इस वज़ा से कॉंग्रेस का नंबर जो है वो टाइट दिखाई दे रहा है इस प्रकार का विश्वा समर्थन और आशिरवाद भारती जनता पार्टी को मिला है उस दावे के साथ कह सकता हूँ कि राजिस्थान में 135 प्लस 135 से उपर भारती जनता पार्टी के सीटे आने वाली है पटवारी साब क्या आपको लगता है कि ये काटे की टकर वाकई महंगी पढ़ रही है कॉंग्रेस पार्टी को या फिर सिंधिया का जाना महंगा पढ़ जो कांग्रेस पार्टी का इंटर्नल सर्वे है उसमें कांग्रेस पार्टी को 135 से उपर जा रही है एक सो पच्पन तक भी जा सकती है लेकिन एक तरफ एग्जिट पोल के नतीजे थे तो दूसरी तरफ दुबाई में प्रधान मंत्री के सामने भारती समुदाय के लोगों ने बीजेपी के लिए 2024 में नया टार्गेट सेट कर दिया लेकिन आज जुनता के बीच पांच राजियों के ट्रेलर पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस तो हमारे साथ आज कौन कौन जुड़ा है आईए आपको बिलवा देते हैं सबसे पहले आज का टॉपिक है किसकी खुलेगी पॉल और कौन बजाएगा धोल तो आज के इस मेहमानों की लिस्ट में मैं अपने गेस्टों को बुलाओंगा एक अलग अंदाज में मेरे साथ पहले आ रहे हैं सेथीन पुनवाला का अभिनांदन है मेरे साथ राज़िटिक विश्टेशक है उनका अभिनांदन है स्टूडियो स्केंदर मेरे साथ आज कुमार भाती संजीव कोशिक मेरूथीर रंग्रेश सब्का विनंदन है तो किसकी खुलेगी पॉल कौन बजाएगा ढूल तो जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए हमारे तमाम मेमानों का हमारे चुनावी एक्सपोर्ट का हमारे नेताओं का आप ठबका एक बार फिर अभिनंदन है न्यूज 18 के इस मेगा शो के अंदर और आज की चर्चा की मैं शुरुबात करूँ तो सबसे पहले कुछ आंकडे देखना जरूरी हो जाता है ऐसा लगता है कि राजस्तान के अंदर बीजेपी के लिए जीत इतनी आसान दिख रही थी उतनी है नहीं और मद्यपरदेश के अंदर कॉंग्रेस जितनी हावी दिख रही थी उतनी है नहीं और साथी साथ सत्तिस गड़ में भुपेश भगेल का किला बीजेपी नहीं भेद पा रही और बी आरेस को चनौती दे रही है कॉंग्रेस तेलंगाना के अंदर तो ये कुछ बड़े आखड़े है और मद्यपरदेश में चाहे महा कॉशल हो चाहे चंबल हो चंबल में 34 सीटे हैं बीजेपी के खाते में 19 जाती हुई दिख रही है कॉंग्रेस को माइनस 12 यानि 12 का नुकसान होता हुआ दिख रहा है और महा कॉशल जो कवनलात का इलाका है वहाँ बीजेपी स्वीप करती हुई दिख रही है 47 सीटों में से 32 जीती हुई दिख रही है और कॉंग्रेस के खाते में 15 माइनस 13 हो रहा है और अन्ने के खाते में शूनने जा रही है यानि जहां-जहां मद्वर्देश में अन्ने थे वो सारी सीटे लगबग लगबग बीजेपी के खाते में जा रही है और कॉंग्रेस से सीटे बीजेपी छीनती हुई दिख रही है ऐसा कई एक्जिट पोल इशारा कर रहे है तैसीन पुनावाला, राजकुमार भाटी, संजे कुमार और शेजाद पुनावाला आपका एक बार फिरा बिरंदर है और शुरुबात इस शर्चा की मैं करते हूँ संजे कुमार से क्योंकि चुनावी विश्ट्रेशकों का ये दिन रहते हैं ये तीन दिन नेताओं के पास पहले जाना मुझे लगता है कि गलत होगा संजे कुमार जी, खेल जितना आसार दोनों के लिए दिख रहाता हो उतना निकला नहीं है, क्या तीन दिसंबर को भी कुछ ऐसा ही होगा आप अलग-अलग राज्यों के एसेस्मेंट को देखें तो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग पोल्स्टर के एसेस्मेंट बहुत अलग है तो किसके करीब होगा ये कहपाना तो अमीश बहुत ही मुश्किल है कि किसके करीब होगा पोल्स ऑफ पोल्स करते हैं क्या उसके करीब होगा क्या कोई आउट लायर है जो किसी राज्य में एक पार्टी को बड़ी जीत दिखा रही है क्या उसके करीब होगा कहपाना तो बहुत मुश्किल है कि क्या होने वाला है लेकिन मुझे लग रहा है कि सारी पार्टीओं के लिए कम से कम दो बड़ी पार्टी जो है कॉंग्रेस और बीजेपि के लिए कुछ न कुछ अच्छे संदेश अलग-लग राजियों से जरूर आएंगे शहिजात-पुनावाला आप राजिस्तान में खुद मूर्चा संभाले हुए ठे लेकिन राजिस्तान में ऐसा लग रहा है कि खेल बन तो सकता है लेकिन बिगड़ भी सकता है तो खेल बिगाड़ कौन